Hi friends, welcome back to my channel. और आज मैं बनाने वाली हूँ paneer ke parathe. ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। paneer ke parathe बनाने के लिए हम लेंगे एक कप गेहूँ का आटा और आधा कप Maida. थोड़ा सा नमक डालेंगे और पानी डालकर नरम आटा गूँथ लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो पूरा गेहूँ के आटे से ही आप इसे बना सकते हैं। तो मैंने दोनों को मिक्स किया है, आपकी जैसी इच्छा हो आप आटा ले सकते हैं। तो ये देखिए, इसे हम बहुत ही अच्छे से मसल मसल कर आटे को गूँथेंगे, क्योंकि जब आटा अच्छे से गूँथा होता है तो हमारे parathe भी अच्छे बनते हैं। अब लास्ट में हम इसमें एक चम्मच घी डालेंगे और घी के साथ इसे इस तरह से गूँथ लेंगे। इसके बाद इसे हम रख देते हैं सेट होने के लिए। अब हम इसका स्टफिंग बना लेते हैं। तो इसके लिए हम लेंगे एक कटोरी ग्रेट किया हुआ paneer और एक कटोरी मीडियम साइज़ की ये प्याज थी, इसे हमने बारीक कट कर लिया है, इसे भी डाल देंगे। और दो हरी मिर्च बारीक कट के डाल देंगे और ग्रेट किया हुआ अदरक थोड़ा सा, हरी धनिया बारीक कटी हुई, आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच हल्दी और आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच Garam masala, थोड़ा सा नमक और आधा चम्मच Aamchur powder भी डाल देंगे। इससे थोड़ा सा टेस्ट जो paneer ke parathe का है वो खट्टा हो जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छा लगेगा। इसमें मैंने लाल मिर्ची नहीं डाली है क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ। अगर आप पसंद करते हो तो आप डाल सकते हैं। अब ये देखिए, हम आटा देख लेते हैं तो आटा हमारा बिल्कुल तैयार है। अब जिस साइज़ के हमें parathe चाहिए उसी साइज़ की लोई लेके हम इस तरह से पेड़ा बना लेंगे। अब हम सरफेस पे थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे और इस तरह से लोई को हम हाथों में लेंगे और ये अंगूठे की सहायता से हम इसे इस तरह से बढ़ा लेंगे, बिल्कुल कटोरी के शेप में। और अब इस पे हम अपनी स्टफिंग को रख लेंगे। तो ये देखिए, हमें अच्छे से स्टफिंग रखना है क्योंकि paneer जब तक अच्छे से भरा नहीं होगा तो हमारे parathe नहीं अच्छे लगेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से चारों तरफ से इसे हम बीच में ला के ऐसे इसे लॉक कर देंगे और जितना भी एक्स्ट्रा आटा है इसे हम निकाल देंगे। और ये देखिए, इस तरह से फिर से हम इसमें आटा लगा लेंगे और इसे हम रोल आउट कर लेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से हाथों से घुमाते हुए धीरे धीरे इसे रोल आउट करें। अगर हल्का फुल्का पराठा फट भी जाए तो आप बिल्कुल टेंशन ना लें, पराठा आपका फिर भी फूलेगा। तो ये देखिए, इसे हम तवे में डाल देंगे और नीचे से जैसे ये हल्का सा पक जाएगा इसे हम टर्न कर देंगे और अब घी या ऑयल लगा के हम पराठों को सेक लेंगे। तो ये देखिए, इस साइड में मैंने इन्हें घी लगा दिया है। अब टर्न करके दूसरे साइड में भी हम घी लगा लेंगे। और ये देखिए, हमारा पराठा फूलना स्टार्ट हो गया है और ये हमारा पराठा बहुत अच्छे से फूल चुका है। तो ये देखिए, इसे भी हम इस तरह से इसके साइड में जो है एजेस को हल्का हल्का हम प्रेस करेंगे ताकि अच्छे से पराठा सिक जाए। और ये देखिए, हमारा पराठा सिक के तैयार है दोनों साइड से। ये देखिए, अब मैं इसे आपको कट करके दिखाती हूँ कितने अच्छे से स्टफिंग भरी है और बहुत ही टेस्टी हमारा पराठा बना है। तो ये देखिए, हमारी जो स्टफिंग है चारों तरफ से बहुत ही अच्छे से फैल गई है पूरे parathe में।
फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.